में आगे बढ़ते हैं। मध्यप्रदेश के पूर्व सीएम कमलनाथ ने हल्ला बोल रैली को संबोधित करते हुए कहा कि कांग्रेस ने आज तक आम जनता की आवाज उठाई है। साथ ही उन्होंने कहा कि देश में बेरोजगारी की समस्या काफी ज्यादा बढ़ गई है।
आजादी से लेकर, आजादी से देकर आज तक हमेशा कांग्रेस ने आम जनता की आवाज उठाई है। आज देश की तस्वीर आप सबके सामने है। मैं ज्यादा नहीं कहना चाहता, यही कहना चाहता हूं कि आज जो बेरोजगारी की समस्या है, यही नौजवान जो हमारे प्रदेश का और देश का निर्माण करेंगे भविष्य में, अगर उनका ही भविष्य अंधेरे में रहेगा तो कैसा निर्माण होगा। आज बेरोजगारी हमारी सबसे बड़ी चुनौती है, क्योंकि एक प्रदेश की बात नहीं है, हर प्रदेश के बड़ी चिंता होती है कि कैसे ये नौजवान ये बेरोजगारी से हम मुकाबला करेंगे। हमारा कृषि क्षेत्र 50% हमारा देश की अर्थव्यवस्था कृषि क्षेत्र पर आधारित है। हमें यह नहीं भूलना चाहिए, केवल केवल टू व्हीलर की बात ना होए, पर जिसकी किराने की दुकान है वो किराने की दुकान तभी चलती है गांव में जब किसानों के जेब में कुछ पैसा होए, किसानों के हाथ में कुछ पैसा होए। उनके बच्चों की पढ़ाई तभी हो सकती है, अच्छे कपड़े तभी पहन सकते हैं जब किसानों की जेब में कुछ पैसा होए। आज भटकता हुआ किसान न्याय के लिए, आज भटकता हुआ किसान खाद के लिए, आज भटकता हुआ किसान बीज के लिए, ये तस्वीर हमारे सामने है। हमारी माता और बहनों पर कितना बड़ा हमला, कितना हमला हमारे मा-, माता और बहनों पर हो रहा है। देश भर में अपना देश विश्व में एक देश है जहां सबसे ज्यादा महिलाओं पर अत्याचार।